एक लेड़ी जिस भी सीटी में जाती है वहाँ के आदमियों के साथ उसका अफेर हो जाता है अब वो एक निव सीटी में है तो क्या हमारी में क्यारेक्टर मेक का हजबन उसे बच पाएगा उसके यहाँ आने के बीचे इरादे क्या थे यह हम आज के हमारे मुवी A Good Woman 2004 की एक इंट्रिक ड्रामा हॉल्यूड मुवी में देखेंगे यह मुवी एक एसे ट्विस्ट के साथ आती है जिसे आप इमेजीन पर नहीं कर सकते हैं तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीज पैसे नहीं थे वेटर उसके पास आया और यह बात उसे समझ में आके वो उससे कोई भी बिल नहीं मानता आरलेन बाहर जा रही थी तो अलग वेटर उसके लिए बिल लेकर आया उसे पैसों की बहुत ही कमी आके थी तो अपनी जेवर विग्रा सब को सेल करकर इस सीटी उसे चोड़नी पड़ती है उस शिप लेकर अब इटली पहुची है वहा कि निस्पेपर में उसे एक बहुत ही अमीर आदमी के बारे में पता चला पर वो मैरिट था पर इस बात से आरलेन को कोई भी फरक पढ़ने नहीं वाला था अगली जिन में हम उस अमीर आदमी वो तुरूंद उसकी पास आकर उसके साथ फ्लरट करने लग गया कहता है कि मैं मेरे सिस्टर के लिए भी गलो लेना चाहता हूँ तुमारे हाथ भी उसी की तरह है तो क्या में गलो आपको पहना सकता हूँ मैं किस बात के लिए मान की थोड़ी दरी में मेक के हजबन को लेक रहा है रॉबर्ट और मेक अभी अभी सिटी में मूव हो रहे थे तो अलग-अलग जगा देख रहे थे उन्हें एक पैलेस पसना तो रॉबर्ट ने मेक के लिए बाय कर लिया यह सब देखकर वह बहुत ही खुश थी डारलिन और रॉबर्ट यह अपने बिजनेस में एक सा पास आ गया उसने उसे ड्रिंक के लिए पुशा तो मेक उसे मना कर दिया कहती कि मेरी फैमिले में कोई भी ड्रिंक नहीं करता वो अपने बचपन के बारे में बताने लग गे तो जब वह बहुत ही चोटी थी तब उसकी मदर की टेथ हो गई थी बाद में उसके फादर भी गुजर गए तो फादर की सिस्टर ने उसे चोटे से बढ़ा किया था अपने मदर की एक बहुत ही पुरानी फोटो ही में के पास है जिसमें भी आप कुछ भी सई से देख नहीं पाते है डारले ने मदर की फोटो देखकर का कि तुम भी इतनी प्यूटिफुल हो तो मुझ के लिए किफ्ट लेने के लिए रॉबर्ट एक जूलरी शॉप में आता है वहाँ पर अर्लिन भी थी रॉबर्ट से कहती है वाइफ के लिए कभी भी जूलरी पाय मत करना उसे लागए कि शायद तुमारा किसी और के साथ अफेर चल रहा है और दूसरी लड़की को भी तु तुम्हें उसे कुछ special देना चाहिए एक hand fan उसे बहुत ही अच्छा लगा था तो उसे हो suggest करती है शॉप कीपर ने रॉबर्ट से कहा कि मैं sale नहीं करना चाहता और रॉबर्ट को इतना अच्छा लगा था तो बहुत ही जादा पैसे देखकर उसे पाय कर लेता है घर जात व उसके मुलाकात हुई और उसे पुछती है कि कैसे देख रहा है मैंने कहा कि आदमियों को यह सब है पसंद आता है मैं नहीं कहा कि मैं मेरे हस्बंड को जानती हुग उससे आफ पसंद नहीं आता नेकी से नम देखते कि रॉबर्ट की फ्रेंड उस पर नज़र रखने लगे थ आजकल वो सबसे छुपते छुपा थे आरलीन के घर पर जाने लाग्या था उसके पीट भी जो बहुत ही बुरी बुरी चीज़े बोला करते थे एक दिन मेक और रॉबर्ट को लंच पर ले जाने के लिए डारलीन पहुच जाता है अजनक से रॉबर्ट को अर्लीन का कॉल आ क्या, गहता है तुम्हीं इस तरहीके से घर पर कॉल नहीं करना चाहिए वो अभी क्यावे उसे मिलना चाहती थी मेग और डारलीन के साथ अपना लंच का प्रोग्राम उसे कैंसर करना पड़ता है उसने कहा कि तुम दोनों लंच के लिए चले जाओ आसपास घुमते हो डारलीन ने रॉबर्ट की चेक देखे उसमें आरलीन के नाम पर उसने कुछ पैसे किये हुए थे इन चेक्स की वज़े से उनका अफिर कन्फरम हो जाता है इस सिटी के और एक अमेराद में जिसका नाम था टपी उसके साथ भी आरलीन का मिलना जुलना होने लग गया था एक दिन उनके फ्रेंज डिसकस करते हुए गयते हैं कि शायद आरलीन और रॉबर्ट इन दोनों में चक्कर चल रहा है यह बात उसे बता देते हैं टपी ने कहा कि रॉबर्ट सिर्फ उसके इन्वेस्टमेंट देख रहा है उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है लंच के लिए डारलीन में को सी के बास लेकर आया मैंने कहा कि हम दोनों तो रेस्टॉर्ण में जाने वाले थे डारलीन कहता है इतने अच्छी खुली हाओ है इतना अच्छा लंच तुमें कही भी नहीं मिलेगा रोबर्ट अरलीन के पास पहुचा तो अरलीन के सर्वन भी उसका बहुत ही मज़ाग उड़ाते है क्यों क्यों ने उनके अफिर के बारे में पता था थोड़ी देर में रोबर्ट कहता है कि में सिफ लंच के लिए गई है मैं लेट हो गया तो शायद उसे शक चला जाएगा वो अरलीन को कुछ पैसे देख कर जाता है अरलीन ने पूच्छा तुम दोनों मिले कैसे थे क्या तुम उससे प्यार करते हो रोबर्ट ने कहा कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ गर आते वग मेग डारलेन से कहती है कि रॉबर्ट के ओफिस में चलो वहाँ से मुझे पिक कर लेंगे मेग को वहाँ पर पता चलता है कि रॉबर्ट अपने ओफिस में आया ही नहीं था मेग ने कहा कि तुम अपने ओफिस में नहीं थे रोबर्ट कहता है कि मेरे जाने के बाद तुमाई होगी इस तरीके से उसका जूट पकड़ने के बाद मेक को ज़रा बुरा लगता है नेकसिन में सब लोग ओपेरा देखने के लिए गए गए थे अर्लेन और टपी को एक साथ बात करता देख उसके बारे में वो गौसिप करने लग गया वो किस तरीकी के और थे यह सब वो बात कर रहे थे तो इसमें मेक भी बहुत ही इंटरस्टेड हो जाती है एक लेड़ी ने कहा कि रॉबर्ट उसे जानता है तो इस बात को डिनाइ करता है वो मेक से कहता है कि मैं सिर्फ उसकी इन्वेस्टमेंट देखता हो इस तरीके का लोगों का देखना है आर्लेन को अच्छा नहीं लगता अब उसे मेक भी देखने लग गई थी तो इस बात उसे बहुत ही जादा अनकमफटेबल फील करा दिया उसने टपी से कहा कि हम दोनों को कही और जाना चाहिए तो टपी भी इस बात के लिए मान जाता है टपी को आर्लेन के बारे में पता था कि उसका पास्ट उतना अच्छा नहीं है पुरो जैसी है वैसे उसे एक्सेप्ट करने के लिए रेडी था टेपी के भी दो तीन एक्सवाइब रहे चुकी थी आर्लेन फिर उसे अपने घर पर लेकर आई घर आने पर में एक रॉबर्ट से कहे दिए कि तुम्हें आर्लेन को हेल्प नहीं करना चाहिए हम सब को बताया कि वो किस तरीके से पैसे कमा दिया रॉबर्ट कहता है कि सिर्फ मैं मेरा जॉब कर रहा हूँ में का मोड अच्छा करने के लिए उसका बट्टे गिफों उसे पहले दे देता है में को बहुत ही पसंद आया आर्लेन टपी को अपने घर पर लेकर आई थी उसे लगता है कि ये दोनों एक दुसरे को समझ बात है तो टपी ने कहा कि शायद मुझे तुमसे शादी करने चाहिए आर्लेन कहती कि मेरी कोई भी शादी ठीकी नहीं है स्लोली स्लोली प्यार कम होता जाता है और आप स्टक मेहसुस करते हो टपी ने कहा कि शायद तुम राइट परसन से कभी मिली नहीं इसी वज़स तुमें ये सब लगता है आरलिन कहती कि सब गलती शायद मेरी ही थी टपी उसके पास आ गया और उसे किस करने वाला था तो आरलिन कहती कि मुझे सिगरेट की स्मोक अच्छे नहीं लगती टपी वही के वही हमेशा के लिए सिगरेट पीना छोड़ देता है जाते जाते को कहिकार गया कि मैं बहुत यामीर हूँ तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखूंगा अब नेक्स डे मेग की बड़े पार्टी थी डार्लिन उसके लिए बहुत ये एक्सपेंसियो गिफ लेकर आता है मेग ने कहा कि मैं एकसेप्ट नहीं कर सकती लोगों को अगर पता चला तुने लगेगा कि हम दोनों के बीश में कुछ ना कुछ तो चल रहा है डार्लिन गयाता है कि मुझे इस सब चीजों से फरक नहीं बढ़ता हम दोना एक दूसरे के बहुत ये अच्छे फ्रेंड्स है अगर तुम्हें कवे भी किसी भी सारे की जरूत पड़े तो हमेशा में तुम्हें सपोर्ट करूँगा पार्टी में रॉबर्ट का एक इंप्लॉई आ हुआ था जिसकी पेमेंट बाकी थी उसकी पेमेंट करने के लिए में एक रॉबर्ट के आफिस में चली गी वो एक चेक लिखती है पर इसमें उसे पता चला कि रॉबर्ट ने आरलेन की नाम पर बहुत सारे पेशों की चेक्स लिखे है उसे भी लगने लग गया कि रॉबर्ट और आरलेन की बीच में अफिर चल रहा है इस बात से वो बहुत ज़ादा अफसेट हो जाती है अपने एक फ्रेंड को बात बता दिये तो फ्रेंड ने कहा कि आरलेन उसी टाइक की है हर आदमी को फसा देती है मैं एक कोच्छा फिल कराने के लिए उसे और शॉपिंग पे लेकर गई पैरलल में आज रॉबर्ट टपी के साथ गेम खेल रहा था टपी ने कहा कि मैं और आरलेन एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से समझते है तुम्हारे साथ उसकी जो भी रिलेशनशिप है पर उसे पाने के लिए तुम्हें मुझसे फाइट करना पड़ेगा रॉबर्ट को ये बात बहुत ही अला लगी क्योंकि रॉबर्ट और आरलेन की रिलेशनशिप को लोग इस तरीके से जज़ कर रहे है वो डारेकली आरलेन से बात करता है कहता है तुम्हें जितने पैसे चाहिए उतने पैसे देने के लिए मैं रेडी हूँ पर तुम्हें अभी क्या भी इस सिटी को छोड़ कर जाना पड़ेगा आरलेन ने कहा कि मुझे मेक से बात करने है मैं उसकी मदर हूँ और उसे छोड़ कर क्यों चली गई थी ये सब चीज़े मुझे उसे एक्स्प्लेन करनी है रॉबर्ट कहता है कि इन सब चीज़ों की वज़े से वो डिस्टब हो जाएगी वो खुश है और उसे इस सब की जरुवत नहीं है इसे एक बात को लेकर आरलेन रॉबर्ट को ब्लैक मेल कर रही थी इसी वज़े से रॉबर्ट ने उसे बहुत सारे पैसे दिये थे उसे तो लगता है कि आरलेन और रॉबर्ट के वेश में आफेर है गुस्से में जिस तरीकी की ड्रेस आरलेन की थी उसी टाइब की ड्रेस उसने पाई कर ली थी और उस सब के सामने आ जा दिया रॉबर्ट उसे लेकर जा रहा था पर उसे कहती है मुझे तुमारे हो Arlen के बारे में पता चल गया आज तुम मुझे कुछ भी बोलने की जुरत मत करना बाटरी में बात करते करते हैं डंबी ने लोगों से का कि Mag और Arlen सेम ही लगती है पर उसे कोई भी जादा सिरियसली लेता नहीं पार्टे मब मेग और आरलेन की ड्रे सेम है डारलेन को लगता है कि वो मेग है और वो आरलेन के पास बहुत जिया और उसे कहता है तुम बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रही हो वो आरलेन को देखका सप्राइस तो था पर उसे कहता है कि टपी के पास उतने ज़्यादा पैसे नहीं है रॉबर्ट उसे ज़्यादा अमेर है तुम्हें उसकी साथ अफेर कंटीनू करना चाहिए मैं एक रॉबर्ट को छोड़ने से डरती है तो अगर वो तुमसे शादी कर लेता है तो सब कुछ ठीक हो जाएगा पार्टी में टपी के फ्रेंड्स उसे समझा रहे थे कि आरलेन के साथ उसके रिलेशन्शिप उसे कंटीनू नहीं करनी जाई है टपी ने कहा कि अब मैं ओल्ड हो चुकाओ उसे फिर से कोई भी मिलने नहीं वाली और आरलेन बहुत ही ब्यूटीफुल है फ्रेंड्स ने कहा कि वो सिर्फ तुमारे पैसो के लिए तुमारे साथ है टपी ने कहा कि अगर वो ब्यूटीफुल नहीं होती तो मैं भी उसे कोई भी भाव नहीं देता उसे रिलेशनशिप एक बिजनेस की तरह लगती है पर फिर भी आरलेन सो बहुत प्यार करता था मैं एक डिस्टाब होकर बहुत ही ज़्यादा ट्रिंक कर दिया रॉबर्ट ने उसे रोकने की कुशिश की पर उसे कोई भी बात तो नहीं मानती मैं एक को उपसेट देक डारलेन उसके पास पहुच आता है उसने कहा कि आरलेन बहुत बुड़ी है तुम बहुत ही जाता ब्यूटिफुल हो उसके पास आकर उसे किस्ट कर लेता है लिस्टाब होकर मैं एक बाहर आगे डारलेन ने कहा कि रॉबर्ट ने तुम पर चीट किया अब तुम्हें उसे छोड़ दिना चाहिए वे तुमसे बहुत ही प्यार करता हो मेरी चिप में हम दुनिया की किसी भी कोने में जा सकते है रॉबर्ट मेक को ढूंटे ढूंटे बाहर आ गया था तो छुब जाती है मोके का फायदा उठाकर टपउप पार्टी में आर्लेन के पास आया उसे मैरिज के लिए प्रपोस कर देता है आरलेन भी उसका मजाग लेती है कि सिर्फ पेसों के लिए उसके साथ वो शादी कर रहे है और इसके बाद इसके लिए हो मान जाती है रोबर्ट आर्लिन को पार्टी में देखकर और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया था उसे और पैसे देता है और जल्दी से जल्दी निकल जाने के लिए कहता है आरली ने कहा कि मैं डारेक्ली जाकर मेग से बात कर सकती हूँ उसे समझा सकती हूँ कि मैं और टप अप शादी करने वाले है इन दोनों का बात करना है मेग ने भाहर से देख लिया तो और भी जादा वो गुस्सा हो के आरली न वहाँ से निकल रही थी तो फाइनली मेग से वह बात करने के लिए आई मेग के रूम का दर्वाजा खुला था उसने रॉबर्ट के लिए एक चिट्टी छोड़ी थी जिसमें लिखा था कि वह हमेशा के लिए उसे छोड़ कर जा रही है मेग को ढूनते हुए रॉबर्ट भी उपर आ रहा था तो अरली न ने उसके रूम का दर्वाजा बन कर दिया रॉबर्ट को लगता है कि मैं गुस्सा है इसी वज़े से दर्वाजा खोल ने रही उसे कहता है कि अरली और मेरे बीच में कुछ भी नहीं है वो तो बहुत ही ज़ादा बूड़ी है और दिखने भी में इतने अच्छी नहीं है रॉबर्ट के जाने के बाद अरली टबी के पास आई और उसे कहती कि रॉबर्ट को आज रात घर के बाहर ही रखो टबी ने पूछा कि ऐसा क्योँ अरलीन कहती कि अगर तुम उसे शादी करना चाहती हो तो बहुत सारे सवाल तुम्हें नहीं पूछने पड़ेंगे बहुत बार तो मेरे क्वेस्टन के मुझे ही आंसर पता नहीं होते है टबी भी ये बात मान जाता है एक्च्वल में में एक डार्लिंग के बोट पर आ गई थी उसी के साथ वो भाग जाने वाली थी उसे समझाने के लिए बोट पर अरलीन आ जाती है वो कहती कि तुम्हें अपने हस्बन के पास वापस जाना चाहिए हम दोनों के भीच में कुछ भी आफेर नहीं चल रहा मैं उसके एक रिलेटिव हूँ और उसी वज़े से वो मुझे पैसे दे रहा था तुम्हारा अजवन तुमसे बहुत ही प्यार करता है मैं एक उस पर जादा बिलिव नहीं करती तो अरलीन ने कहा कि अगर तुम इस तरीके से चली जाओगी तुम्हारी लाइफ बहुत ही बत्तर बन जाएगी लोग हमेशा तुम्हारे बारे में बाते करते रहेंगे तुम अभी रिग्रेट नहीं करोगी पर 20-30 साल में तुम्हें बहुत ही बुरा लगेगा जाल रहा है तुम्हें को रॉबर्ट ने मेंग को जो हैंड फैन दिया था यह मिल जाता है रॉबर्ट कन्फियूस हो गया कि मेग का फैन यहाँ पर आया कैसे है अगर उसे पता चलता कि मेग यहाँ पर रहा है तो उसका नैरीज हवेशा के लिए ठूट जाता अर्लीन उसे बचाने के लिए नीचे से उपर आ जाती है ये बोट डार्लीन की थी तो टबी को लगता है कि अर्लीन और डार्लीन इन दोनों में अफेर चल रहा है वो गुस्से में वहाँ से चला गया सुबहोंने पर रॉबर्ट घर पर आया तो में उसे घर पर ही मिल दिया इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया था बातों बातों में में को पता चला कि टबी ने अर्लीन से परिक अप कर लिया है उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लगता है आज लास् टाइम अर्लीन मेंग से मिलने के लिए आयी हुई थी रॉबर्ट ने अर्लीन से बात की कहा कि अगर तुम सच मुश में मेंग से प्यार कर दिया तो इस तरीके से उसे छोड कर नहीं जाती अर्लीन ने कहा कि जिस तरीके का मेरा marriage था उसमें मेरे पास कोई भी option नहीं था उसे यहाँ से जाने के लिए कहता है पर तब मेग वहाँ पर आके मेग ने कहा कि मेरी वज़े से तुम्हारा मैरे श्टूट कया मैं रॉबर्ट को सब कुछ सच सच बता दूँगी अरलीन कहती कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करना तुम दोने एक दूसरे से प्यार करते हो यही तुम्हारे लिएक सच है उसे promise करने के लिए कहती है मेग ने कहा कि मैं मेरी मदर की promise लेती हो मेरी मदर मेरी guardian angel है वो हमेशा मेरा खैल रखती है यह बात सुनने के बाद अरलीन यहां से जाने लगके रॉबर्ट ने कहा कि तुमने उसे कुछ बताया क्यों नहीं अरलीन ने कहा कि मेग अपनी मदर को भगवान समान मानती है उसकी इस faith को मैं destroy नहीं करना चाहती है जाते जाते रॉबर्ट ने जो भी पैसे अरलीन को दिये थे इस सब कुछ वो return करकर जाती है मेग और रॉबर्ट के विश में सब कुछ ठीक हो गया था अरलीन जब plane में बेटी तो टबी उसका wait कर रहा था टबी कहता है कि मेग ने मुझे सब कुछ बता दिया है अगर आपको एकस्प्रेंशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुविस लेकर आते रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल ओडिवेशन आइकों दाने मत भूलेएगा हम विर से मिलेंगे और एक ने